मौरानीपुर कोटबाली शेत्र में चोरों का आतंग फिर से देखने को बिल रहा है गुरुवार की राथ चोरों ने एक घर में चोरी के साथ सोने चाने की दुकान को भी निशाना बनाया हलाकि चोरों की तस्वीर पास में लगे सीसी टीवी कैमरे में कैठ हो गई मौरानीपुर नगर में मौला अलियाई इस्तित रसब जवलर्स की दुकान को अग्याच चोरों द्वारा निशाना बनाते हुए रात के लगबग डेड़ बजे दुकान की सेटर तोड़कर लाखों के कीमती जेबराद चोरी कर लिए गए पही थोड़ी दूर इस्तित मौला अलियाई में भी हाजी अलियम खान कैची वाले के सूने घर को चोरों ने अपना निशाना बनाया सूना मकान पाकर चोर हजारों की नकदे और जेबराद चोरी कर ले गए कटनक समय परिवार के सभी लोग दिल्ली गया हुए थे जब सुवए ट्रेल से घर वापस आए तो घर के ताले तूटे हुए देखकर उनके होश उड़ गया हलाकि चोरी की यह बारदात वही लगे एक सीसी टीवी कैमरे में कैद हो गई जिसमें चोर आते और माल चोरी कर ले जाते हुए दिखाई दे रहे है हम बाहर गयते हैं दिल्ली गयते हैं दिल्ली गयते बहां से लोटे हम गाड़ी मेरी लेड थी और हम यहां दस बजा यह पता चला कि चोरी होगी इतना किसा मन चोरी हुए है एक चांदी की सेल थी, मेरी पाइले थी, दस पंदर अभी सजार रुपीया था, अच्छा, जब आपको घर में आये तो ताले तूटे हुए था, हाँ तूटे हुए मिले हमाँ, पुलिस को सुचना दिया अप लोगा, पुलिस आया गई, सब कुछ आ रहे, दे, पुलिस आया पाए, साहिद दुकंदार भी आये, और करीब 3-4 किलो चांदी की बता रहे हैं, वो चोरी, क्लियर हूर नहीं पाया, अबी कितना क्या है, पुलिस मौके पे आई है, पुलिस मौके पे आई है, पुलिस आप देख रही है, कैमरे और एक जगहां और हुई है, कोई बकाई है वह उनके यहां भी चोरी हुए है कि यहां साइद वो लोग कैमरे में आ गये हैं और हो सकता साम तक यह कल तक वो पकड़े जाए जो नगर में चुरी हुए सर इसके वादे में आप क्या कहिए बाउरानिपूर से रवी परिहार की रिपोर्ट